उत्तर प्रदेश के लखनऊ में पिछले दिनों बारिश के बाद जिस प्रकार से सड़क पर उपद्रव मचाया गया, उस मामले में आरोपी बनाए गए युवक का एक बड़ा बयान सामने आया है। आरोपी बनाए गए युवक ने स्वतंत्रता दिवस के एक दिन पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav से मुलाकात की। इस दौरान पुलिस की ओर से आरोपी बनाए गए युवक ने खुद को बेकसूर बताया। उसने दावा किया कि मौके पर वह मौजूद नहीं था, इसके बाद भी उसे फंसाया गया। उसने कहा कि मेरा नाम pawan yadav है, शायद इसीलिए मुझे फंसाया गया। मेरा नाम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शायद इसीलिए लिया। अब इस मामले पर विवाद गहराने लगा है। वहीं लखनऊ पुलिस की ओर से साफ किया गया है कि pawan yadav को अभी बरी नहीं किया गया है। मामला कोर्ट में चल रहा है, उसके खिलाफ तीन मामले चल रहे हैं। साथ ही गोमती नगर प्रकरण में भी पुलिस की ओर से जांच जारी है। pawan yadav को इस मामले में क्लीन चिट नहीं दी गई है। लखनऊ में इकतीस जुलाई को तेज बारिश हुई थी। इस दौरान गोमती नगर के ताज होटल के पास सड़क पर जलभराव जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। इस बारिश के दौरान युवकों का एक समूह वहां पहुंच गया, रील बनाने लगा। पानी में कई लोग हुड़दंग कर रहे थे। इस बीच युवाओं के समूह ने रास्ते पर चल रहे वाहनों पर पानी फेंकना शुरू कर दिया। वहां से बाइक पर गुजर रहे एक कपल को भी निशाना बनाया गया। विरोध करने पर युवकों के समूह ने बाइक सवार को पानी में गिरा दिया। महिला से भी छेड़छाड़ की। मामला गरमाया। इसके बाद दो युवकों के इस मामले में नाम सामने आए। गोमती नगर छेड़छाड़ का मुद्दा गरमा गया। सोशल मीडिया पर वीडियो को वायरल कर दिया गया। गोमती नगर पुलिस की ओर से इस मामले में वीडियो वायरल होने के बाद कार्रवाई की गई। योगी सरकार पर सवाल उठने लगे। विवाद गहराने पर सीएम ने विधानसभा में घटना पर बयान दिया। इसमें एक आरोपी pawan yadav को बताया गया। पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया। इसके बाद सपा अध्यक्ष akhilesh yadav ने इस मामले में कड़ी प्रतिक्रिया दी। pawan yadav ने इस मामले में अपनी बेगुनाही बताई। हालांकि पुलिस ने उस पर कोई रियायत नहीं बरती। बाद में कोर्ट से उसे जमानत मिली। गुरुवार को पवन ने सपा अध्यक्ष akhilesh yadav से मुलाकात की। पवन ने कहा कि सपा अध्यक्ष ने मेरी मुसीबत समझी, उन्हें पूरी बात बताई गई। मैं पहले से कह रहा था कि मेरा नाम गलत तरीके से घटना से जोड़ा जा रहा था। मैं पुलिस हिरासत में था, कुछ नहीं कर सकता था। मेरी बात को akhilesh yadav ने समझी, मुझे बाहर निकलने में मदद की। इसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं। मुझे इस बात की खुशी है कि मेरी भी कोई सुनने वाला रहा। पवन ने उसका नाम लिए जाने पर कहा कि शायद मेरा नाम pawan yadav है, इसलिए मेरा नाम बोला गया। अधिकारियों ने उनके पास जो रिपोर्ट भेजी होगी उसके बाद हमारा नाम लिया गया। पवन ने कहा कि मैं वीडियो में हूं ही नहीं, यही सच्चाई है। अधिकारियों को भी इस बात की जानकारी थी। दरअसल गोमती नगर कांड में अब तक दो दर्जन से अधिक आरोपियों की गिरफ्तारी की गई है।